बिना स्क्रॉल वील का एक कम्प्यूटर माउस बेकार होता है। यह बिलकुल वैसा है जैसे आपके पास टीवी हो, लेकिन रिमोट कंट्रोल ना हो। आप इसे चला तो सकते हैं, लेकिन क्या इतनी मैनद करने की ज़रूरत है। इस एपिसोड में हम स्क्रॉल वील को डीटेल में समझेंगे। पहले हम दो अलग-अलग टेकनोलोजीज जानेंगे, जिन्हें रोटेशन की स्पीड और डारेक्शन को नापने क्ले यूज किया जाता है। और उसके बाद हम देखेंगे कि कुछ माउस में स्टेब्ड या क्लेकिंग मोशन क्यूं होता है। जबकि कुछ काफी स्मूदली स्पिन करते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। यह वीडियो PCB वे द्वारा स्पॉंसर्ड है। इनके बारे में बाद में थोड़ा और जानेंगे। स्क्रॉल वील्स आम तोर पर रोटेशनल मोशन को नापने के लिए या तो ऑप्टिकल रोटरी एंकोडर्स या फिर मैगनेटिक रोटरी पोजीशन को यूज करते हैं। इन दोनों का फंक्शन तो एक जैसा ही होता है क्योंकि यह दोनों ही रोटेशन नापते हैं। लेकिन यह टेक्निकल ही अलग होते हैं क्योंकि एक लाइट और आप्टिक्स का इस्तमाल करता है। जबकि दूसरा मैगनेट का इस्तमाल करता है। चलिए पहले optical rotary encoder को देखते हैं इसके तीन मुख्य component होते हैं पहली है एक infrared LED जिससे light निकलती है और एक lens जो इसे focus करता है फिर optical sensor का एक pair है जो light को detect करता है और आखिरकार scroll wheel के अंदर mounted एक encoding disk होती है जिसमें 48 बराबरी से spaced spokes तीलिया होती है जब हम wheel को spin करते हैं तो यह rotate होते ह बिलकुल एक cycle wheel के spokes की तरह Optical rotary encoder में मुख्य बात यह है कि जब wheel rotate होता है तो IR LED से निकलने वाली light encoding disk द्वारा थोड़ी सी block हो जाती है जो light spokes के बीच वाले slot से निकल कर दो optical sensor तक पहुचती है वो electrical signal में बदल जाती है जिसे pulse wave या pulse strain कहा जाता है wheel के एक पूरे rotation में हर sensor light की 48 pulses देखता है जिसकी वज़े से 48 electrical pulses होती है चलिए इस wheel को तेजी से spin करते हैं हर 1 by 100 second में sensor light की 12 pulses देखता है और generate हुई pulse strain को इस्तिमाल करके processor calculate करता है कि wheel एक second में 25 बार rotate हो रहा है और यह जानकारी computer को भिशता है यह जानकारी speed से नहीं बलकि degree में नापे गए angular distance और हर second के 1000 वे के 100 वे हिस्से में travel किये गए direction के संधव में होती है operating system और उसके software इस angular distance और direction की मदद से यह जान पाते हैं कि website यह application में कितना उपर या नीचे move करना है लेकिन scroll wheel को कैसे पता चलता है कि वा किस direction में rotate हो रहा है दो sensor एक दूसरे के बगल में होते हैं और wheel के rotation के direction पर निर्भर करते हुए एक sensor light को दूसरे के पहले देख पाता है example के लिए अगर आप wheel को नीचे scroll करेंगे तो दो adjacent sensor से आने वाली pulse train कुछ इस तरह दिखेगी जबकि जब आप wheel को उपर की तरफ scroll करेंगे तो यह कुछ ऐसी दिखेगी इस तरह से इसे टेखनिकली एक incremental quadrature encoder कहा जाता है इसे encoder इसलिए कहा जाता है क्योंकि encoding शब्द का मतलब होता है data के एक form को दूसरे form में बदलना और इस case में हम mechanical rotational motion को पहले एक electrical pulse train और फिर speed, distance और direction में बदल रहे हैं चलिए अब दूसरे तरह के scroll wheel magnetic rotary position sensor को देखते हैं light और कुछ slits को use करने के बजा है इस scroll wheel में एक magnet लगा होता है और wheel के बगल में एक microchip होती है जिसमें दो magnetic field sensor होते हैं जिनहें hall effect sensor कहा जाता है इनका इस्तमाल magnetic field की strength और magnet की rotational position को पहचानने के लिए किया जाता है यह sensor काम कैसे करते हैं हर sensor में metal यह semiconductor की बहुत छोटी सी plate होती है जिसमें electron flow कर रहे होते हैं physics की एक basic law जिसे Lawrence force कहा जाता है के हिसाब से electron जैसे सभी moving charge particles magnetic field दोरा प्रभावित होते हैं जब moving electrons इस orientation में magnetic field के संपक में आते हैं तो यह plate के निचले हिस्से की तरफ deflect हो जाते हैं या फिर अगर magnet को rotate करके magnetic field की direction बदल दें तो यह plate के उपरी हिस्से की तरफ deflect होने लगते हैं क्योंकि magnetic field की वज़ए से electron plate के किवल एक ही side इखटा हो जाते हैं इसलिए हमें उपर और नीचे वाले हिस्से के बीच का वोल्टेज डिफरेंस ना अपने के लिए कुछ तारो और अतरिक्त सरकेट्री की ज़रूरत पड़ेगी जब magnet rotate होता है तो electron plate के एक तरफ से दूसरे तरफ पुश हो जाते हैं और वोल्टेज के एक sinusoidal shape में positive से negative और फिर से negative से positive flip होता रहता है वोल्टेज की swing की मदद से rotation speed और angular distance calculate किया जाता है लेकिन एक अकेला hall effect sensor rotation का direction नहीं बता सकता इसलिए इस microchip में हमारे पास दो hall effect sensor हैं जिन्हें एक दूसरे के perpendicular लगाया गया है और इन्हें हम X और Y label कर रहे हैं दो sensor की मदद से हम हर अलग angle के लिए scroll wheel की absolute angular position निकाल सकते हैं 0 से 359 degree तक X और Y magnetic sensor पर voltage का एक unique combination होता है यहाँ पर microchip हर 1 by 1000th second में exact angular position को record करती है और इससे पिछली position के साथ compare करती है measurement के angle और time के difference को use करके mouse speed, angular distance और movement का direction तै करता है और उसे computer तक भेजता है यहाँ पर कुछ चीजें note की जानी चाहिए पहला हमने जिस incremental optical encoder के बारे में बात की थी वह absolute angular position को नहीं जान सकता क्यूंकि wheel में 48 equally spaced spokes होते हैं और यह angles के बीच का फर्क नहीं समझ सकते लेकिन ऐसा absolute optical encoder भी मुमकिन है जिसकी disk कुछ इस तरह दिखती हो जिसमें अलग angles के लिए अलग sections खुले हो जिनसे light आ सके यहाँ भी interesting है कि Lawrence force जिसके कारण move होते हुए electron magnetic field द्वारा deflect होते हैं का सिध्धान्त सभी electric motors में इस्तमाल होता है केवल wires के coils और magnetic field की अलग-अलग configuration होती है चलिए अब दो अत्रिक्त features को देखते हैं यहाँ हमारे पास scroll wheel assembly है जो आप एक push button में देख सकते हैं जब आप scroll wheel को नीचे की तरफ push करते हैं तो यह button को trigger करता है और जब आप इसे release करते हैं तो plastic या कभी-कभी spring इस assembly को फिर से उपर की तरफ push करती है ज्यादातर scroll wheels में कुछ ऐसा mechanism होता है कि scroll wheel के rotate होने पर एक click जैसा motion और sound create हो यह करने का एक आम तरीका है रिजेस की एक ring, एक spring और एक चोटा plastic follower जो रिजेस के साथ काम कर सके जब इस button को दबाया जाता है तब motor turn होती है और follower को engage करने के लिए rotate होती है ताकि यह ridge के against दबे जब आप wheel को rotate करते हैं तो plastic रिजेस के उपर और नीचे move करती है जिससे एक stepped या chatting motion create होता है और spring एक बहुत ही हलका सा force लगाती है ताकि plastic follower ridge के संपक में रहे अगर आप wheel को जल्दी से spin करेंगे तो plastic उपर नीचे move होती रहेगी और wheel को तेजी से slow करेगा उसके मुकाबले जब follower plastic के against पेस नहीं होता और scroll wheel freely move कर रहा होता है एक चीज और note की जानी चाहिए कि इस वीडियो में हमने rotational motion को नापने के केवल दो method कवर किये हैं optical encoder और magnetic position encoder computer mouse के हजारों डिजाइन है और rotation को नापने के भी कई अलग-अलग तरीके हैं अन्य तरीकों में शामिल है potential meter जो की एक resistive track और wiper का इस्तमाल करता है जिसके वज़े से electrical resistance में बदलाव होता है पुराने और सस्ते mouse में wheel पर दो push button और एक attachment होते हैं जो की इन buttons को actuate करते हैं इसके अलावा scroll wheel push को register करने और mouse को rotate करने पर अलग aesthetics create करने के लिए अलग-अलग method होते हैं example के लिए यह scroll wheel electro permanent magnet और teeth का इस्तमाल करता है जो magnetic field को conduct करते हैं जिसकी वज़े से wheel एक tooth से दूसरे tooth पर जाता है कई और भी design है जिने हमने इस वीडियो में cover नहीं किया है लेकिन अगर आपके पास एक टूटा हुआ mouse है तो हम credit करेंगे कि आप उसे ध्यान से देखें printed circuit board या PCB हर जगे पाए जाते हैं और इस mouse के अंदर आप ऐसे चार board देख सकते हैं यह देखने में complicated लगते हैं पर इन्हें design करना बहुत मज़ेदार होता है और हमारे sponsor PCBWay के जरीए इन्हें खरीदना भी बहुत असान है PCBWay competitive price और अच्छे standards के साथ जल्दी से आपकी PCB manufacture कर सकते हैं यह PCB assembly service भी provide करते हैं जिसमें यह component को PCB के साथ populate और solder करते हैं अगली बार जब आप breadboard से छुटकारा पाना चाहें और अपने project को अलग level पर ले जाना चाहें तो अपने printed circuit board manufacture करवाने के लिए आप PCBWay consider कर सकते हैं हमारे channel को sponsor करने और engineering education को support करने के लिए PCBWay को धन्यवाद नेचे description में दिये गए link को यूज करके आप PCBWay को check out कर सकते हैं scroll wheels के लिए इतना ही या computer mouse पर आधारित दूसरा वीडियो है पहले वाले में हमने optical sensor को explore किया था और जाना था कि mouse surface की image कैसे लेता है और X और Y movement को कैसे calculate करता है हम recommend करते हैं कि आप इसे एक बार देखें हमारा ऐसा मानना है कि भविश में engineering education पर ध्यान देनी की जरूरत है और इस dream को support करने के लिए हम अपने patreons और YouTube membership sponsor का शुक्र गुजार है अगर आप हमें YouTube membership या patreons पर support करना चाते हैं तो आपको description में उसके link मिल जाएगी साथ ही जानकारी देने के लिए script को review करने और mouse को खोल कर देखने के लिए Logitech को भी धन्यवाद सब्सक्राइब करना, नीचे कमेंट करना और दूसरों के साथ इस वीडियो को शेर करना बिलकुल न भूले यह है branch education अंतक देखने के लिए धन्यवाद